अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे। आज हम आपके लिए खीर की रेसिपी लेके आए हैं। इसके लिए जो हमें चीज़ें चाहिए, ये टोटल Ingredients हैं। इसमें वन कप Boiled rice ले लिए हमने और ये Full cream milk powder है, वन कप ये ले लीजिए। और ये कटे हुए हमारे पास बादाम और पिस्ता है, हाफ़ हाफ़ कप। और वन लीटर हमारे पास Full cream milk है और ये वन कप चीनी और एक kheer mix का पैकेट हमारे पास। सबसे पहले हम दूध उबालने के लिए रख देंगे। पूरा एक लीटर डालने के बाद आप दो तीन ग्लास इसमें पानी ऐड कीजिएगा ताकि वो पकने के लिए टाइम ले। जैसे ही उबाल आते हैं हमने इसमें Boiled rice डाल दिए और इसमें मुसलसल चम्मच चलाते हुए हमने इसको मीडियम फ्लेम पे पकाना है। तकरीबन आधा घंटे तक हम इसको मुसलसल अगर पकाते रहते हैं, इस तरीके से इसका मिक्सचर रेडी हो जाता है। चावल बिल्कुल इसमें हल हो जाते हैं। उसके बाद इसमें kheer mix का पैकेट ऐड करें और खीर पर बनाते हुए आपने मुसलसल चम्मच को चलाते रहना है, वरना ये लग जाती है फ़ौरन। देखिए इसको मिक्स करें। पाँच दस मिनट के बाद इसमें बादाम पिस्ते कटे हुए ऐड कर दीजिए। थोड़े से गार्निश के लिए रख लीजिएगा, एक दो टेबल स्पून। इसको भी मिक्स करते रहें। अब एक कप इसमें चीनी ऐड कर दें। चीनी आप टेस्ट कर लीजिएगा, आपको अपने टेस्ट के हिसाब से आप इसको कम ज़्यादा बिल्कुल कर सकते हैं, क्योंकि kheer mix में भी चीनी मौजूद होती है। और ये जो मैंने डाली है इसके हिसाब से बिल्कुल परफेक्ट है। दस पंद्रह मिनट के बाद देखें इसमें गाढ़ा गाढ़ा सा होने लग जाता है। और जैसे इसमें गाढ़ापन आ जाए अब इसमें ड्राई मिल्क ऐड करें और इसको बस मिक्स करना है। जैसे ही ये पूरा इसमें मिक्स हो जाता है फिर हमने इसको देखना है कि इसमें बबल्स बन फॉर्म फॉर्मेशन कब होती है। देखें ऑलरेडी हमारा खीर बहुत गाढ़ा हो चुका है और ड्राई मिल्क भी इसमें अच्छे तरीके से मिक्स हुआ हुआ है। और तकरीबन आठ से दस मिनट के अंदर अंदर हमारा खीर रेडी हो जाएगा। ये देखिए इसमें इस तरीके से बबल्स जब बनना स्टार्ट हो जाए तो खीर बिल्कुल रेडी है। इसको आप ठंडा करें और एक बाउल में निकालें, इस तरीके से गार्निश करें और इन्जॉय करें। बहुत आपको अच्छी रेसिपी लगेगी, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और Like करना मत भूलिए अगर आपको अच्छी लगती है, Share कीजिएगा Friends के साथ और चैनल को Subscribe करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। कमेंट्स कमेंट्स अपने ज़रूर बताया करें कैसी आपको लगी। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।